VT Bulletin sponsored by Uttam Singh Academy, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। बुलेटिन की खबरों के साथ आप सबके बीच मौजूद हुए हैं। बात कर लेते हैं पहली खबर की। रीवा के नवागत कलेक्टर मनोज पुष्प के निर्देश पर एक बड़ी कार्रवाई हुई है, जहां खनिज विभाग द्वारा अलग-अलग जगहों में खनिज का परिवहन करने वाले वाहनों की जॉइंट टीम बनाकर औचक जांच की गई, जिसमें जांच के दौरान ग्राम मरहा गेट, गेट के पास पत्थर का अवैध उत्खनन करते ट्रैक्टर ट्रॉली कंप्रेसर को जब्त किया गया है। जानकारी के मुताबिक उनके पास दस्तावेज नहीं पाए गए हैं, जिसके कारण वाहनों को जब्त कर पुलिस थाना नौबरता में रखा गया है। पूरे मामले में पुलिस ने अवैध परिवहन उत्खनन के प्रकरण पंजीबद्ध कर लिए हैं और कार्यवाही की जा रही है। वहीं नजर डालते हैं अगली खबर की तरफ। रीवा के कृष्णा राज कपूर ऑडिटोरियम में आज से चित्रांगन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन शुरू हो गया। तीन दिवसीय आयोजन में आज पहले दिन लघु फिल्म और फिल्मों का प्रदर्शन किया गया, जिसमें एटलस फिल्म, जिसकी शूटिंग शहडोल जिले में पूरी हुई है, इस फिल्म का प्रदर्शन हुआ। वहीं लिट्टी चोखा पुअर डिजिटल मैन का भी प्रदर्शन आज पहले दिन किया गया। इस कार्यक्रम में लोगों का उत्साह देखने को मिला। वहीं फिल्मों के साथ साथ अलग-अलग चित्रकारी और मूर्तिकला भी देखने को मिली। वहीं बात कर लेते हैं अगली खबर की। Madhya Pradesh में कई बार फर्जीवाड़े की खबरें उजागर हुई हैं। वहीं एक और फर्जीवाड़ा सामने आया है सीधी जिले से, जहां पर एक अमृत व्यक्ति के नाम पर वकालतनामा तैयार कर उपखंड अधिकारी सिहावल न्यायालय में प्लॉट सुधार की अपील दायर कर दी गई। पीड़ित पक्षकार अधिकारियों के पास जाकर फरियाद करता रहा कि साहब, जिसके नाम से अपील दायर की गई है, इस नाम का कोई व्यक्ति गांव में है ही नहीं, किंतु उनकी फरियाद प्रशासन सुनने को तैयार ही नहीं हुआ। पीड़ित ने जब वरिष्ठ अधिकारियों के पास शिकायत की, तब उपखंड अधिकारियों के कान खड़े हुए और आनन फानन में आदेश जारी किया गया, जिसमें लिखा गया कि फरियादी पेशी में आने को तैयार नहीं है, इस कारण प्रकरण को समाप्त किया जाता है। बताया गया कि सिहावल तहसील अंतर्गत अमरीती गांव निवासी हनुमान प्रसाद पटेल की मौत 24 साल पहले ही हो चुकी है। इसके बाद भी अधिवक्ता रामलोचन पटेल के द्वारा वकालतनामा पर मृतक का हस्ताक्षर कराकर प्लॉट सुधार की अपील एसडीएम न्यायालय सिहावल में प्रस्तुत की गई है। वहीं अगली खबर सतना से है, जहां कोलगांव में रात तकरीबन 11 बजे मैहर बाईपास के पास लूट और मारपीट की घटना सामने आई। बता दें, पीड़ित युवक ने बताया कि ये वे लोग अपने हुंडई आई ट्वेंटी कार से टिकुरिया टोला से अपनी वाइफ के साथ निमंत्रण से लौट रहे थे, तभी वहां पर ब्लैक कलर की गाड़ी से कुछ लोगों ने आकर गाड़ी का लॉक तोड़कर मारपीट शुरू कर दी। वहीं पीड़ित युवक ने यह भी बताया कि गाड़ी में रखा लैपटॉप, सोने चांदी के जेवरात सहित तीस हजार रुपए का सामान उठाकर ले गए, जिसकी सूचना कोलगांव पुलिस को दी गई है, जिसके बाद पुलिस लूट की घटना की जांच कर रही है। सतना से जयदेव विश्वकर्मा की रिपोर्ट। वहीं बात कर लेते हैं अगली खबर की। विधानसभा बजट सत्र 2022 में पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाली हेतु संकल्प पारित किए जाने के लिए new movement for old pension संघ के प्रांत अध्यक्ष सत्येंद्र सिंह तिवारी के आह्वान पर रैगांव विधायक कल्पना वर्मा को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन में बताया गया कि Madhya Pradesh शासन द्वारा 1 जनवरी 2005 से नियुक्त शासकीय अधिकारी एवं कर्मचारी को पुरानी पेंशन व्यवस्था बंद कर एनपीसी लागू की गई है, जो कि शेयर बाजार आधारित है, जिसमें लगभग 1000 से 2000 कुल पेंशन मिलती है। इस पेंशन की राशि से कर्मचारियों का जीवन निर्वाह नहीं हो पाता, जिसको लेकर आज new movement for old pension संघ के प्रांत अध्यक्ष सत्येंद्र सिंह ने आह्वान कर विधायक को समस्याएं बताई और ज्ञापन सौंपा है। वहीं बात कर लेते हैं अगली खबर की। सतना के झुकेही, अमदरहा, मैहर, उचेहरा, नागौद, सिंहपुर के रास्ते पशु तस्करी का व्यवसाय लगातार जारी है, जिसके संबंध में लगातार शिकायतें भी होती रही। बता दें, सिंहपुर थाना के नज़दीक भैंसों और बछड़ों से लदे ट्रक भी पलट चुके हैं, फिर भी इस रास्ते पशु तस्करी का गोरख धंधा थमने का नाम नहीं ले रहा। कुछ दिन पहले ही इचौला टोल नाका में भी तय संख्या से अधिक संख्या में भैंसों से लदा ट्रक बजरंग दल ने पकड़ा था। यह मामला अभी शांत भी नहीं हुआ कि एक बार बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने थाना नागौद के नज़दीकी गांव पथरौंधा से भैंसों से लदा ट्रक पकड़ा है। बता दें, सूचना के बाद भी नगौदा पुलिस वक्त पर नहीं पहुंची, जिसके बाद बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने हंगामा शुरू किया। तब जाकर नागौद पुलिस मौके पर पहुंची और कार्रवाई शुरू की। आज के लिए बस इतना ही। बने रहिए Vindhya टाइम्स के साथ।